हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस उन्यतिक अंपेडिशन क्लासिस के यूट्यूब चैनल में तो फ्रेंड आपका अज एक्जाम होगा मुझे पता है और अंदर कुछ ना कुछ एक कसम कस चल रही होगी कि एक्जाम का लेवल क्या रहेगा जार कल त तो देखिए विदाव डिले शुरू करता हूँ आज का अपना ये वीडियो देखिए आज के वीडियो में जो मैं आप से डिसकस करूंगा पैठिस कोशन ये सभी कुशन सापके एंपी के एक्जाम में कई बार पूछे गए हैं चाहें वह एक्जाम हो या पी आपका कोई अधर एक्जाम ही क्यों ना हो तो देखिए क्या करता है आपको पता होगा स्टेट की आपको MP पटवारी का अगर आपका आज एक्जाम है तो पिछले कुशन में सही वह उठा करके आपको नया पेपर डिजाइन करेगा और कुछ कुशन उसमें डाल देगा आपका पेपर स उसको पढ़ा होगा अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप उसके तमाम वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में जाकर रहें देख सकते हैं वीडियो आडियो नहीं वीडियो बन चुके हैं बुक कंपिट हो चुकी है एक एक पॉइंड को जब भी आप देखिंगे वीडियो को आज के एक्जाम के लिए वो यह है कि भारत के लिए पहला ग्रांड स्लेम जीतकर इतिहास रचने वाली खिलाडी कौन है तो वह हैं आपकी सानिया मिड़जा फिर है तेजस तेजस क्या है यह अक्चुली स्वेदी सी तकनिक से निर्मित भारत का पहला बहुदेश्य लिड क्या है तो यह कई बार एक्जाम में पूछा गया है तो यह आपका महेश दास SMS की फुल फर्म क्या है तो वह आपकी शॉर्ट मैसेजिंग सर्विसीज और बटरफलाई सब्द किस खेल से संबंदीता है तो यह आपका तेराकी से मिक्की माउस किसकी कृती है तो यह आपकी डिजनी की अगला कोशन है देखे एक वानेजी के छेत्र है उसमें अक्छली बुल और बियर का संबंद किस से होता है तो यह होता आपका स्टॉक मार्केट से कंपनी के वास्तविक स्वामी होते हैं कौन एक विडि सेयर धारग अगला पॉइंट नमबर जो है टैन यामने क श्रमूर्ति किसकी कुसल एवं परख्यात निर्तियांगना है तो यह हैं आपकी भरतनाटियम एवं कुछी बड़ी की कौन विदेशी यात्री दिल्ली का काजी बना था तो वो था आपका इबन बतुत्ता और यह कहां का ट्रैवलर था यह था आपका मरकों का अकबर का अपके अकबर तो अकबर से समद्धित बहुत सारे कोश्चन साब के एकजाम में पूछे आ सकते हैं जैसे राज्यवी से कब हुआ था पंद्रा सो चपन में हुआ था कहां पर हुआ था कला नौर में हुआ था राज्यवी से किसका यह आपको पता होगा शायद और उसके ब अपको याद करने चाहिए और आपको याद करने चाहिए और आपको याद होगे भी ऐसी मैं आपसे उम्मिद करता हूं अगर आपने अच्छे से इमानदारी से पढ़ाए कर यह थी तो अगला पॉइंट है किस ने कहा था विवेक अनंद आधुनिक राष्टे आंदुलन के अध्यात में पिता थे तो यह थे आपके सुभास चंद्र बॉस पॉइंट नंबर 14 अकबर के नवरतनों में से एक अबुल फजर का जर्म कहा हुआ था तो यह हुआ था नागोर राजिस्तान में और कस्मीर क हिंदू राजिय का इतिहासिक सुरोत किया है तो यह आपका कलहन की रजत रंगिनी पॉइंट नंबर 16 है महात्मय गांदी द्वारा इस्तापित हरीजन सेवक संग के संस्तापक अध्यक्ष कौन थे तो वह थे आपके घंस्याम दास बिढ़ला 17 नंबर है हम मानवता को वहा किस ने किया था तो वह किया था डॉक्टर वी के आरवी राओ ने अगला पॉइंट है 19 जैहिंद का नारा सुभाष चंद्र बॉस ने किस लेंग्विज में दिया था तो वह था आपका जर्मन बाहसा में पॉइंट नंबर 20 जदी इस्वर एस प्रिश्यता को सहन करने लग पॉइंट नंबर 21 देखिए ग्रैमी पुरुसकार जो होता है वह कौन से चेत्र से संबंद रखता है एक्जाम में यह कॉश्चन कई बार पूछा गया है तो इसका राइट आंसर आपका संगीत के चेत्र में 22 नंबर है इतिहासे को पन्याच वैसाली की नगर वधू के ले पिट कर रहा हूं शहाद आपको याद आजाएगा अगर भूल गए होंगे तो देखिए अर्थ सास्तर के लिखा कौन है कोटली है बहुत इसी कोश्चन है पता होगा आपको अगर मैं आपसे बात करूं हर्स चरीत गरंद जो है इसके रशनाकार कौन है याद है आपको बा आपको पता होगा मैं बढ़ता हूं आगे 23 पर ठीक है वैनिटी फेयर नामक फिल्म भारत के किस परख्यात फिल्म निदेशक द्वारा निदेशित की गई थी 24 नमबर है किस पंद के अनुवाई सतनाम कहकर एक दूसरे का अभिवादन करते थे तो वो थे आपके कबीर पंद अगला है कोशन 25 किस विख्या समा सुधारक द्वारा ग्यान योग कर्म योग तथा राज योग नामक पुष्टक लिखी गई है स्वामी विवेकरंद के द्वारा 26 नमबर है नाज संप्रदाय में आदिनात के रूप में किस को मानेता दी जाती है तो वो है अपकी शेफ को बिहारी किस राजा के राज कवी थे जैपू नरिस जैसिंग है और च्छायाबादी यूग का परवरतर किसे कहा जाता है तो यह कहा जाता है जैसिंग कर परसात को 29 नमबर है हिंदी कवियों में महा प्राण किस कवी के लिए परियुक्त होता है सूरे कान तिरपार्ठी निरगा के लिए 30 नमबर है हिंदी कावे की आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है महा देवी वर्मा को कुश्य नमबर 31 है आपका हिंदी रंगमंच का जनक किसे माना चाहता है भारत इंदुहर श्यंत को और पुष्टी मारकेशन सबक कौन थे वल्लबाचारी है 33 नमबर है परसीद ब्रहदेश्वर मंदिर का निर्मान किस ने कराया था राज राजा प्रथम ने 34 नमबर है भाग वह इसी के काल में हुआ था याप याद अखना एक्जाम में आपसे पूछ लेता है कि 1857 का विजरू हुआ था उस समय वाइसराय कौन था लॉर्ड कौन था तो वह था आपका लॉर्ड कैनिंग और इसका जो कारेकाल था वह था 1856 से लेकर के 62 तक का और देखिए 1857 के करां उसका नेत्रत्व किस नहीं किया था बहुत इलड़ू कोशन है बहादुर शाह देत्या दित्या यादखना देत्या पर्थम नहीं दो थे पर्थम देत्या तो एक्जाम में आपको दित्या पर किलिक करना है अब बात करेंगे कानपूर में नाना साहब तैट्ट्य टोपे बेगम हजरत महल और जहां सी में तो लक्ष्ण भाई होंगी कॉमन सी बात है इलाबाद में आपके लियाकत अली थे और बरेली में आपको लिश्ट आपको अच्छे से याद करनी है यह मिलेगी आपको लूसेंड की बुक में जो आपके नीदी वाली बुक है उसमें अपक कुछ नया मत पढ़िए जो परड़का उसका रिविजन करिए बस इससे फाल तो वह कुछ नहीं करना है एक्जाम के बाद में आपका जो भी नेक्ष्ट एक्जाम रहेगा अगर आपने बुक नहीं पढ़िए होगी तो बेस कम से कम से कर लो अपना ठीक है तो इसी के साथ म सबस्क्राइब मत करना भी फिलाल अप्लोग सबसे पहले आप प्लेलिस्ट में जाएए वहां पर जितनी भी बुक आपको दिखाए दे रही है यह सूर अगर चैनल हो तो उसको सबस्क्राइब करें अन्यता ना करें अगर सबस्क्राइब करने का मोड हो तो साइड में अग्यक्राइब करें अगर अल्ग एष्ट